दोस्तो नमस्कार, PRP TV में आपका हार्दीक स्वागत है, मैं रवी पारिक आपका दोस्त दोस्तो आपने महा भारत में एक केरेक्टर को बहुत ही अच्छी तरह से समझने की कोशिश कियो दोस्तो एक महा गुरु थे महा भारत में दुरुनो चार्गे उनको कौरणों का साथ दिना था, लेकिन वो बचपन से पांड़मों को और कौरणों को दोनों को शिक्षा देते हुए आए थे वो एक प्रकार से अपने राज महल के गुरु थे दोस्तो उन्होंने सभी सो कौरणों भाईयों को और पांचों पांड़मों को उन्होंने अच्छी सिक्षा दी हर प्रकार की युद्ध कला में उन्हें एक अच्छा एक्सपर्ट बनाया एक बार वो जंगल से कहीं गुजर रहे थे और वहां पर एक कुट्टा भौकने लगा किसी आपको तो जानते हैं कि भी कुट्टे भौकते इतना भौकते हैं कि भी एक के बार दूसरा तीसरा चौता ऐसे वो एक सिलसला शुरू हो जाता है तो ऐसे वो कुट्टे भॉंकने लगे और अचानक शांत हो गए उन्होंने उनके पास जाकर देखा तो वो कुट्टे के मुँ में बांड थे जिसके कारण उसका बोलना बंद हो गया अर्थाद किसी ने बांड चलाए थे वो आजपास में कही दिखाई नहीं दे रहा था लेकिन उसने इतने परफेक्टली बांड चलाए थे के कुट्टे के मुँ में वो बांड थे और वो बोलना बंद कर चुगा जब ये बात द्रोनाचारे ने देखा तो उन्होंने अर्ज अर्जुन क्योंकि वो सबसे बड़ा धनुरधारी था अर्जुन ये तुमने चलाया अर्जुन बोला नहीं गुर्देव मैंने तो नहीं चलाया बाकी लोगों से पूछा सभी ने माना कर दिया तो गुरु द्रोनाचारे जी थोड़ा सा आश्चारे में पढ़ गये कि ये कला जो उन्होंने अभी तक किसी को सिखाई नहीं है वो किसने चलाई तो उन्होंने पूरे आसपास के छेत्रों में जब उन्होंने ब्रह्मन करके उसे ढूड़ा तो थोड़ी दूर जाने के बाद में उन्हें एक लड़का दिखाई दिया जिसने अपने आँखों पर जब वो लड़के ने अपनी पट्टी हटाई, तो इन्हों ने उससे पुचा कि भी कौन हो तुम क्या करते हैं, तब उस लड़के ने बताया कि भी मेरा नाम एक लव्य है और मैं आपका सिश्चे हूँ, तो गुरुजी ने पुचा कि भी तुम मेरा सिश्चे कबसे बन गया तो उन्हों ने का, गुरुजी मैं जब बचपन में आपके पास सिखने के लिए आया था, लेकिन चुकि मैं गरीब घर का था, तो आपने मेरे को इन लोगों के साथ में सिख्चा लेने से मना कर दिया था, इसलिए मैंने आपकी मुर्ती बना कर आप सामने रखी और आपको रोल मॉडल मानकर मैंने ये विद्या प्रैक्टिस करने शुरू की, अब अंगुठा ले लिया गया क्योंकि वो नहीं चाहते थे मेरे गुरु से कोई, मेरे शिश्यों से कोई आगे बढ़े, ये बात अलग है, दोस्तों यहां पर मैं बात कर रहा हूं रोल मॉडल की, एक लव्य ने गुरु द्रोनाचार्य को रोल मॉडल मानकर उनको फॉलो करते हुए उनसे सीखा और उनसे आगे निकल गया, दोस्तों जिन्दगी में लोग अपना रोल मॉडल या जिसे हम कहते हैं अपना आदर्श मानते हैं, आपने भी किसी न किसी को आदर्श माना होगा, लेकिन क्या कभी आपने एक लव्य की तरह उतने डेडिकेशन और कमिटमेंट के साथ उस रोल मॉडल को फॉलो करने की कोशिश की? दोस्तो जिन्दगी में हम role model क्यों मानते हैं किसी को ताकि हम उसकी तरह से बने दोस्तो जिसे आप role model मान रहे हैं वो उस level पर या उस सफलता के उस मुकाम पर एक दिन में नहीं पहुँचावता है उसके कई सालों के मेहनत होती है जब आप उसको role model मान लेते हो तो आपका फर्ज बनता है जब आपने उसे role model माना है तो आपके लिए जरूरी है कि आप उसकी हर बात को follow करें और आप उससे आगे निकलने की कोशिश करें जिस प्रकार से एक लब फे द्रोना चारे से आगे निकलें यह होता है role model का महत्व हमारे जिन्दगी में दोस्तों मेरा आप से सिर्फ एक request है यदि आपने अपने जिन्दगी में किसी को role model माना है तो आप यह कोशिश कीजिए कि मैं उस प्रकार का बनू और हो सके तो मैं उससे आगे निकल जाओं यह role model का महत्व होगा दोस्तों आशा करता हूँ मेरा यह thought आपको पसंद आया होगा यदि आपको मेरा यह thought पसंद आया है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को share करें और यदि आपने किसी को role model माना है या कोई आपको role model माना रहा है तो उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें साथी साथ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना न पूले Thank you very much